पैरोल पर घर आए आरोपी की हत्या के मामले में बेलगहना पुलिस ने 24 घंटे के भीतर मामले को सुलझाकर अपनी सूझबूझ का परिचय दिया है। हालाँकि इस अंधे कत्ल की गुत्थी को सुलझाना पुलिस के लिए भी आसान नहीं था, लेकिन पुलिस ने न सिर्फ़ इस गुत्थी को सुलझा लिया, बल्कि मामले के सभी पाँचों आरोपियों को गिरफ़्तार भी कर लिया। चार अप्रैल को पैरोल पर छूटकर राजू सिंह बैगा अपने गाँव लूफा में रह रहा था। इसी दौरान रविवार रात को उसके घर कुछ नकाबपोश घुसाए और गमछे से फंदा बनाकर उसका गला घोटकर उसकी जान ले ली। उसकी पत्नी ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराते हुए बताया था कि उन्होंने राजू सिंह की पत्नी झूलबाई बैगा की भी जान लेने की कोशिश की थी, लेकिन वह किसी तरह भागकर अपनी जान बचाने में कामयाब हो पाई थी। इस अंधे कत्ल की गुत्थी को सुलझाने के लिए तैयार टीम ने जब जाँच की तो पता चला कि मृतक राजू बैगा आदतन बदमाश और शराब पीने का आदि था, जो आए दिन अपनी पत्नी और बच्चों के साथ भी गाली गलौच और मारपीट किया करता था। पुलिस ने जब इसी बिंदु पर जाँच को आगे बढ़ाया तो वह भी हैरान रह गई, क्योंकि जो झूलबाई बैगा पुलिस के सामने आकर अपने पति की जान लिए जाने और खुद पर भी हमले की कहानी रो रो कर सुना रही थी, वही हत्या की मास्टरमाइंड निकली। पता चला कि पति के रोज रोज के अत्याचार से तंग आकर उसकी पत्नी ने ही उसकी हत्या की साजिश रची थी। इसके लिए उसने अपने पड़ोसी चंदन सिंह बैगा और बहरामुड़ा में रहने वाले झांगलू गोड़ को भी शामिल कर लिया था। झंगलू गोड़ ने घोंघा डी थाना Kota में रहने वाले अपने और दो अन्य साथियों को भी इसमें जोड़ लिया। कैलाश आर्मो और अनु उर्फ़ सूर्य प्रकाश धुर्वे भी हत्या वाली रात चोरी छिपे बाड़ी के रास्ते से उनके घर में घुसे और मृतक के गले में गमछा लपेटकर गला दबाकर उसकी हत्या कर दी। जाँच के दौरान मृतक की पत्नी पुलिस के आगे टूट गई और उसने सभी आरोपियों के नाम उगल दिए। पुलिस ने इस मामले में मृतक की पत्नी झुलबाई बैगा समेत झंगलू उर्फ़ जानी मरावी, कैलाश आर्मो, अनु उर्फ़ सूर्य प्रकाश धुर्वे और चंदन सिंह बैगा को गिरफ़्तार कर लिया है। हालाँकि झूलबाई बैगा ने अपने ही पति की जान ले ली, लेकिन आसपास के लोगों का मानना है कि जिस तरह बदमाश राजू सिंह बैगा अपनी पत्नी और बच्चों पर अत्याचार किया करता था, उसका नतीजा एक दिन ऐसा ही होना था।